नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल The Retail Investor में। यहाँ पे मैं चर्चा करने वाला हूँ दोस्तों HDFC Bank की, जो अभी आपको आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा। और कई निवेशकों को ये लग रहा है कि जो लगातार गिरावट है उसके बाद क्या आज भी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ऊपरी स्तरों में एक समय गया था, लेकिन वापस से आप देखेंगे तो स्टॉक एक गिरावट के बाद एक हल्की से बढ़त साथ बंद हुआ। लेकिन कुछ ऐसे लेवल्स हैं जहां पर आपकी नज़र होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो टूटेंगे ना तो फिर जिस प्रकार का क्रैश आएगा, और मैं वर्ड वाकई में क्रैश की बात कर रहा हूँ, अगर वो होगा तो एक बड़ी भयंकर गिरावट आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, अगर आप इस HDFC Bank में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत बहुत काम आएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप सीधे लेके चलता हूँ शेयर प्राइस की तरफ। देखिए HDFC Bank 1550 के ऊपर की क्लोजिंग है। ये मैं कहूँगा थोड़ी पॉजिटिव चीज़ हुई दोस्तों। बाजार के एक समय ना दोस्तों 1550 के नीचे ये स्टॉक चला गया था, और यकीन मानिए अगर HDFC Bank 1550 के नीचे जाकर के क्लोजिंग दे देता है, जी हाँ वर्ड याद रखिएगा, क्लोजिंग दे देता है, तो फिर ये एक बहुत बहुत नेगेटिव चीज़ होगी पूरी की पूरी आप कह सकते हैं बैंकिंग सेक्टर के लिए, बैंकिंग सेक्टर इन बैंक निफ्टी के लिए। क्योंकि देखिए सबसे बड़ा वेटेज आज भी HDFC Bank के पास है। अगर ये गिरेगा अपने साथ पूरे बैंक निफ्टी को ड्रैग करेगा। और पिछले कुछ समय से ना ये गिरावट दिखा रहा है दोस्तों, पिछले एक महीने में देखेंगे ना तो ऊपरी स्तरों से एक बड़ी गिरावट हो चुकी है। ठीक है, कितनी, सवा छह परसेंट की। आज एक पॉजिटिव चीज ये हुई है, स्टॉक 1550 के ऊपर ही क्लोजिंग दिया है, तो ये कुछ हल्के फुल्के आप कह सकते हैं पॉजिटिव संकेत हैं। और कल का दिन मेक इट और ब्रेक इट का दिन है। अगर स्टॉक, आप यकीन माने, अगर कल के दिन स्टॉक 1550 के तो आज ऊपर क्लोज हुआ, अच्छी चीज़ है, 1575 के ऊपर चला जाता है, वहां बैठ के क्लोज दे देता है, तो फिर ये बहुत बहुत पॉजिटिव होगी चीज़। फिर यहाँ से जो एक समय दिख रहा था, अभी दिख रहा है कि भाई अब कहाँ जाके रुकेगी गिरावट, कहाँ जाके रुकेगी गिरावट, उसके विपरीत स्टॉक तेजी दिखा देगा। और देखिए ऐसा हो क्यों रहा है, तो देखिए नेगेटिव न्यूज़, एनालिस्ट की मीट होती है, ठीक है, एनालिस्ट मीट होती है, HDFC Bank करती है, वहाँ कहती है कि भाई जो हमारा नेट इंटरेस्ट मार्जिन है NIM, हमारा जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है, हमारा जो ग्रॉस NPA है, हमारा जो एक NPA आप कह सकते हैं, प्लस कुछ रीजंस के कारण जो हमारे मार्जिन है, ग्रॉस मार्जिन, उस पर भी दबाव देखने को मिलेगा। क्यों? देखिए जब से HDFC Bank और HDFC Limited मर्ज हुए हैं, उसके कारण कुछ नॉन रिटेल बैंक लोन्स आए जो एसेट आने वाले समय, एसेट क्वालिटी का आने वाले समय में खराब कर सकते हैं। तो भैया आपकी नेट इंटरेस्ट मार्जिन हो गई, ठीक है, यानी एक बैंक के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो जाती है, आपकी नेट इंटरेस्ट मार्जिन वो नीचे आने वाली है, आपका जो एनपीए है, नेट एनपीए ग्रॉस एनपीए वो ऊपर जाने वाला है, आपका जो आप कह सकते हैं भाई साहब कि टोटल जो बैड लोन्स का है उसमें बढ़ोतरी हो सकती है। तो ये तमाम चीज़ें मिल करके स्टॉक में दबाव डाल रही थी। अच्छी चीज़ ये है कि अब जो तमाम निगेटिविटी है वो प्राइस इन हो चुकी है। पिछले आप कह सकते हैं एक महीने के अंदर स्टॉक ने ऊपरी स्तरों से काफ़ी अच्छा सवा छः परसेंट से ज़्यादा का या साढ़े छः परसेंट आसपास की गिरावट दिखा दी है। तो आने वाले ना दोस्तों एटलीस्ट दो से तीन दिन बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। और कल फ्राइडे है, कल आखिरी सेशन है दोस्तों इस हफ्ते का। अगर इस दिन बैंक आप कह सकते हैं स्टॉक अगर ऊपर जाने में कामयाब रहता है और सस्टेन कर जाता है, ये बहुत पॉजिटिव चीज़ होगी। वरना पंद्रह सौ से लेकर के ना दोस्तों पंद्रह सौ तीस ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये टूट जाते हैं दोस्तों, पंद्रह सौ बड़ा साइकोलॉजिकल सपोर्ट है, अगर ये टूट जाता है और भयंकर गिरावट और होती है वहां से, स्टॉक को तेरह सौ जाने तक कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ, थर्टीन हंड्रेड जाने तक कोई भी नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं दोस्तों, तो ये स्तर पर ये हो सकता है कि आप एक छोटा मोटा एक्यूमुलेट कर लें, एक हिस्सा आपको यहाँ निवेश करना चाहिए और इंतजार करना चाहिए कि पंद्रह सौ टूट रहा है नहीं। चांसेस मुझे पर्सनली पूछेंगे बहुत कम लगते हैं, लेकिन अगर वो टूटता है तो फिर गिरावट एक बड़ी होगी, ठीक है। इसलिए इन स्तरों पे फर्स्ट चंक ऑफ Investment आपकी कर लेनी चाहिए। अगर आपने HDFC Bank में एक भी निवेश नहीं किया है, अगर आप कह रहे हैं कि नहीं भाई हमने सोलह सौ के आसपास निवेश किया हुआ है, सोलह सौ तीस के आसपास निवेश किया हुआ है, तो भैया आपको एवरेज करने की कोई जरूरत नहीं है, आराम से रहें, सोलह पंद्रह सौ को देख लें। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट की गिरावट अगर आपने Investment के लिए रखी है, कोई गलत नहीं होती, कोई मायने नहीं रखती, इट विल बी गुड, आपको ये अच्छे रिटर्न देगी आने वाले दो तीन महीने के अंदर, ठीक है। और इसीलिए भैया ऐसी गिरावट का ना मौके का इंतजार करें एक्यूमुलेट करने का, घबराएं नहीं। स्टॉक जब ऊपर जाता है तब खरीदारी नहीं करनी दोस्तों, नीचे आता है तब खरीदारी करनी चाहिए। तो एक ये बहुत छोटी सी एनालिसिस आपके साथ शेयर करनी थी, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।